डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। बच्चों, आप देख रहे हैं ये गोलघर है और ये पटना में स्थित है। अगर आप पटना कभी जाते हैं तो आप गोलघर देखने के लिए ज़रूर जाइएगा। यहाँ पे कई लोग रोज़ाना इसको देखने के लिए जाते हैं। इसके अलावा जो है इसमें तीन तरफ से सीढ़ियाँ हैं और उसमें ऊपर में जो है थोड़ा सा जगह है, कई सारे लोग जाते हैं और वहाँ पे और वहाँ से खड़े होकर कई सारे नज़ारे नज़र आएंगे आपको। जैसे ये गंगा नदी हो गया, कई सारे बिल्डिंग होते हैं जो पटना के कई सारे जगह आप लोगों को दिखाई देगा यहाँ से। इसके अलावा देखने के लिए पटना में शहीद स्मारक है और संजय गांधी जैविक उद्यान जो एक बहुत बड़ा जू है। तो आइए देखते हैं हम लोग ये कौन सा चैप्टर है और क्या इसमें बतलाया जा रहा है। ये Class3 का हिंदी बुक है, चैप्टर 11 है और चैप्टर का नाम है पटना। तो पटना शहर के नाम से इस चैप्टर का नाम दिया हुआ है। इसका मतलब है कि इस चैप्टर में पटना के बारे में बतलाया गया है। तो आइए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। गंगा के किनारे बांस घाट के पास गोलघर पर खड़े होकर पटना महानगर का पश्चिमी हिस्सा देखा जा सकता है। 225 वर्ष पहले गोलघर बना था। गोलघर बौद्ध स्तूप के समान लगता है। गोलघर बहुत पुराना है और उससे चढ़कर पटना के पश्चिमी हिस्से को देखा जा सकता है और यह एक बौद्ध स्तूप के जैसा लगता है। बौद्ध स्तूप इसी आकार का बनाया जाता है तो वो भी ऐसा ही लगता है, लेकिन बौद्ध स्तूप नहीं है। ये है क्या, भीतर अन्न का भंडार है, मतलब ये स्टोरेज है, इसमें कई सारे वस्तुओं को स्टोर करके रखा जाता है। हम थोड़ी चक्करदार सीढ़ियों से चढ़कर गोलघर पर पहुंच सकते हैं। उत्तर तरफ गंगा की धारा दिखाई पड़ेगी। पूर्व और पश्चिम की तरफ नगर के बाजार देख सकते हैं। गोलघर के ऊपर से गंगा नदी दिखाई पड़ेगी। इसके अलावा बाजार दिखाई पड़ेंगे। पश्चिम दक्षिण की तरफ सरकारी भवन दिखाई पड़ेंगे। सचिवालय की मीनार की झलक मिल सकती है। विद्यालय के बाल किशोर बड़ी उमंग से गोलघर पर चढ़ते हैं। ऊपर पहुंचने में शायद ही कोई थके। महानगर की चोटी पर पहुंचकर अपनी धाक जमा देनी है, जैसे एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचकर तेनसिंह ने झंडा फहरा दिया था। तो बहुत बड़ा नहीं है, उसमें इतनी सीढ़ियाँ नहीं है कि आप चढ़ने पर थक जाएंगे, तो इसीलिए बतलाया जा रहा है शायद ही कोई थके, तो इसीलिए आप आसानी से चढ़ सकते हैं। और उसके ऊपर चढ़ने के बाद ऐसा लगता है कि जैसे कि एवरेस्ट की चोटी पे आप चढ़ गए हैं, वहाँ से काफ़ी सारा चीज़ दिखाई देता है। गंगा और सोन नदियों के संगम पर बसा हुआ पटना भारत का बहुत पुराना एवं प्रसिद्ध नगर रहा है। भगवान बुद्ध के समय में यह नगर बसा था। मगध के राजा अजातशत्रु ने वैशाली गणतंत्र से लोहा लेने के लिए राजगृह को छोड़कर पटना में राजधानी बनाई। यहाँ दो नदियों का संगम है, गंगा और सोन। सोन नदी को बिहार का दुख भरी नदी कहा जाता है। उसमें कभी-कभी भयानक बाढ़ आ जाता है जिससे लोगों को नुकसान होता है, इसीलिए इस नदी का नाम दुख, दुख भरी नदी दिया गया है। और यह नगर भगवान के बुद्ध के समय में बसा था। अजातशत्रु उस समय के राजा थे जब इस शहर को बसाया गया था।
वे इस शहर को राजधानी अपना बनाए थे किसी से युद्ध करने के लिए। लोहा लेने का मतलब है युद्ध करना। पहले इसे पाटलिग्राम कहा गया, फिर इसे पाटलिपुत्र के नाम से पुकारा गया। यहाँ किला बनाकर अजातशत्रु ने वैशाली पर आक्रमण किया। कूटनीति और रणनीति से अच्छी भली वैशाली को पराजित किया। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि हर चीज़ समय के साथ बदल जाता है, उसी तरह से इसका नाम पहले पाटलिग्राम था, फिर पाटलिपुत्र हुआ और अभी जो है पटना के नाम से इसे जाना जाता है। तो कई सारे शहरों के नाम बदले हैं तो इसका भी नाम बदला है। तो अजातशत्रु यहाँ पे एक बड़ा किला बनवाए थे और इसका कारण था वैशाली पे वो आक्रमण करना चाहते थे और आक्रमण किए और उसको पराजित भी किए। इसके बाद ही पाटलिपुत्र का विकास होने लगा। तो जब वैशाली को वो जीत गए तो पाटलिपुत्र का विकास शुरू हो गया उस समय से। इतिहास बताता है कि महान राजनीतिज्ञ चाणक्य और वीरवर चंद्रगुप्त पाटलिपुत्र के थे। चाणक्य की बुद्धि और चंद्रगुप्त की वीरता से यूनानी पराजित हुए थे। भारत का पश्चिमी भाग यूनानियों से स्वाधीन हुआ। चंद्रगुप्त और उसके पोते अशोक दोनों भारत के प्रसिद्ध सम्राट हुए थे। जैसा कि हिस्ट्री से पता चलता है कि चाणक्य और सम्राट चंद्रगुप्त पटना के ही थे और चाणक्य जो है बुद्धि के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। चाणक्य का बुक, बुक आता है, चाणक्य नीति आता है, तो उसमें उसके बारे में बतलाया जाता है। इसके अलावा आप कई जगह देखते होंगे चाणक्य नीति। चंद्रगुप्त की वीरता, चंद्रगुप्त अपनी वीरता के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है, यूनानियों को पराजित किया था और उसकी मदद के लिए चाणक्य उसको हमेशा ही आगे कैसे बढ़ना है इसके बारे में बताते रहते थे। यूनानियों से भारत को आज़ाद किए थे। भारत के पश्चिमी भाग में यूनानी अपना साम्राज्य बसाए हुए था, तो उसको हराकर वे लोग भारत से उसको निकाल दिए। चंद्रगुप्त के पोता अशोक थे और अशोक सम्राट के बारे में हम लोग लगभग जानते हैं और उसके बारे में हिस्ट्री में हम लोग को पढ़ने के लिए और भी मिलेगा। वो एक प्रसिद्ध सम्राट थे। पाटलिपुत्र में ही भारत की राजधानी थी। पहले भारत की राजधानी पाटलिपुत्र थी। अशोक के समय के अवशेष कुम्हरार में मिलते हैं। कुम कुम्हार, यहाँ पे देखिए, यहाँ कुम्हरार लिखा हुआ है, यहाँ कुम्हार लिखा हुआ है, तो संभव है कि कुम्हरार सही है। कुम्हरार की खुदाई में प्राचीन पाटलिपुत्र के चिन्ह हम देख सकते हैं। कहा जाता है कि अगम कुआं अशोक के युग का है। वहाँ पे खुदाई के बाद कुछ ऐसी प्राचीन चीज़ें मिलती है जिससे पता चलता है कि वो अशोक के युग का था। जैसे कि अगम कुआं जैसे बतला रहा है वो अशोक के युग का था। काफ़ी बड़ा और गहरा कुआं है। कदम कुआं भी उसी युग का अवशेष है। यहाँ पे अगम कुआं बतला रहा है, यहाँ पे कदम कुआं, ये भी उसी समय का अवशेष है। पूर्व द्वार और पश्चिम द्वार नामक मोहल्ले संभवतः प्राचीन या मध्यकालीन नगर के संकेतक हैं। तो यहाँ पे ये संभावना बतलाया जा रहा है कि संभवतः ऐसा ही होगा, उस समय का ये सब सारी चीज़ें जो निकल रही है उस समय की होगी। पटना सिटी से लेकर बांकीपुर तक बसा हुआ पटना दानापुर तक फैल गया है। यहाँ पे इतने लंबे जगह में फैल चुका है, बांकीपुर से लेकर दानापुर तक। पूरब से पश्चिम तक प्राय चौदह किलोमीटर तक बस चुका है। उत्तर में गंगा और दक्षिण में रेल की पटरियों तक बसा हुआ नगर नवीनतम बाईपास रोड, बाहरी सड़क, बाईपास रोड का मतलब होता है बाहरी सड़क तक पहुंच चुका है। पश्चिम में राज्यपाल भवन, सचिवालय, विधानसभा भवन और शहीद स्मारक है। तो यहाँ पे बतला रहा है कि पूरब से पश्चिम तक जो है चौदह किलोमीटर तक बस चुका है।
उत्तर गंगा में दक्षिण रेल की पटरियों तक बसा हुआ है और बाईपास रोड उसके बगल से बना हुआ है। इसके अलावा कई भवन वहाँ पे हैं। पश्चिम में राज्यपाल भवन है, सचिवालय, विधानसभा भवन और शहीद स्मारक जिसे लोग अक्सर देखने के लिए जाते हैं। तो इसके बारे में यहाँ पे थोड़ा सा बतलाया हुआ है कि सन 1942 की अगस्त क्रांति में हमारे नौजवान अंग्रेज़ों की गोलियों से मारे गए थे। उस समय जो सन 1942 में अगस्त की क्रांति जो हुई थी, अंग्रेज़ों भारत छोड़ो, उस समय नौजवान लोग वहाँ अंग्रेज़ों की गोलियाँ खाकर मारे गए थे। तो उन्हीं की शहीद स्मारक बना हुआ है। वे सचिवालय पर झंडा फहराने जा रहे थे, बंदूक की गोलियों से डर कर पीठ नहीं दिखाई। वे लोग वहाँ से भागे नहीं, अंग्रेज लोग गोलियाँ चलाते रहे, वे अपनी जान दे दिए लेकिन पीछे नहीं हटे। अपनी छाती पर वार सहा, भारत माता की जय का घोष किया, गांधी जी का नाम लेकर धरती माँ की गोद में सो गए। उस समय इस तरह की बातें बहुत ही कॉमन थी। कभी भी अंग्रेज लोग हिंदुस्तानियों को मार देते थे, लेकिन फिर भी हिंदुस्तानियों का जोश कभी कम नहीं हुआ। यही कारण है कि हमारा देश आज़ाद हो सका। स्वाधीनता के बाद उनके बलिदान का स्मारक बन गया। जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो उनकी याद में उनका शहीद स्मारक बनाया गया। पटना जाने पर सभी शहीद स्मारक के दर्शन करते हैं। कुछ ही दूर उत्तर पूर्व की तरफ बिहार प्रदेश का संग्रहालय है, जिसे म्यूजियम कहा जाता है। संग्रहालय में प्राचीन और मध्यकालीन जीवन की बची खुची दुर्लभ वस्तुओं का संग्रह है। मौर्य काल से लेकर सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह तक की वस्तुओं एवं मूर्तियों को देखकर हम प्रदेश और भारत के इतिहास के इतिहास की जानकारी पा सकते हैं। या वहाँ पे पटना जब कोई जाता है तो वो शहीद स्मारक जरूर देखता है और देखना भी चाहिए। और इसके अलावा वहाँ संग्रहालय है जिसको म्यूजियम बोला जाता है। संग्रहालय को इंग्लिश में म्यूजियम बोला जाता है। तो वहाँ पे प्राचीन वस्तुएं हैं जो बच गई है, तो उसको लोग देखने के लिए जाते हैं। मौर्य काल से अठारह सौ सत्तावन मतलब जो पहली क्रांति हुई थी हिंदुस्तान में, उस समय तक की बहुत पुरानी पुरानी वस्तुएं हैं और मूर्तियां हैं जिसे लोग देखते हैं और इसे देखकर वो जानते हैं, भारत के इतिहास के बारे में पता कर पाते हैं। उधर राज्यपाल भवन से आगे संजय गांधी जैविक उद्यान और चिड़ियाघर भी बन चुके हैं। तो संजय गांधी जैविक उद्यान जो है वही चिड़ियाघर है। वहाँ पे आप जाएंगे तो बहुत सारे आप लोगों को जानवर देखने को मिलेगा। अब हम तारामंडल को भी देख सकते हैं। बी एन कॉलेज और मगध महिला कॉलेज के मध्य में विशाल गांधी मैदान है। वहाँ पे एक तारामंडल है, जो वहाँ पे तारामंडल जाने के बाद ही पता चलता है वो क्या वहाँ पे देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे दो कॉलेज है, ये बी एन कॉलेज और महिला कॉलेज है। तो उसके बीच में एक बहुत बड़ा ग्राउंड है, गांधी मैदान जिसका नाम दिया गया है, जिसे लॉन कहा जाता है। लॉन मतलब एक आंगन की तरह हो गया, लेकिन आंगन की तरह नहीं, वो बहुत बड़ा है। यहीं कुछ वर्ष पहले सरस्वती शिशु मंदिर के भैया और बहनों का विराट पूर्वांचल शिशु संगम हुआ था। यहीं पे कुछ वर्ष पहले सरस्वती शिशु मंदिर के बच्चों को वहाँ पे कोई कार्यक्रम के लिए ले जाया गया होगा। और सन सत्रह सौ चौहत्तर में लोकनायक जयप्रकाश नारायण ने भ्रष्टाचार के विरुद्ध जन जागरण का आह्वान किया था। यहाँ पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी को भव्य समारोह में झंडा फहराया जाता है। हम प्रतिदिन सुबह में सैकड़ों तरुणों और प्रौढ़ों को व्यायाम करते और टहलते देख सकते हैं। संध्या में यह मैदान खेल का मैदान बन जाता है। यह मैदान महानगर की शोभा है। ये काफ़ी बड़ा मैदान है, इसीलिए यहाँ पे कई सारा प्रोग्राम आए दिन होते रहता है। जैसे कि उन्नीस सौ चौहत्तर में लोकनायक जयप्रकाश नारायण भ्रष्टाचार के खिलाफ एक आवाज़ उठाए थे। और 15 अगस्त 26 जनवरी को जो हम लोग स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस मनाते हैं तो वहाँ पे भी भव्य समारोह होता है, झंडा फहराया जाता है। इसके अलावा हर दिन सुबह में वहाँ पे युवा लोग और प्रौढ़ लोग जो होते हैं वहाँ व्यायाम करते हैं, टहलते हैं और शाम के समय में बच्चे वहाँ पे खेलते हैं, बड़े लोग भी वहाँ खेलते हैं। और ये मैदान जो है इस शहर का शोभा बढ़ाता है। इसके आगे यहाँ दिया हुआ है, गंगा किनारे महेंद्रू घाट तो अशोक के पुत्र महेंद्र का स्मारक है। महेंद्र अपनी बहन संघमित्रा के साथ बौद्ध मत के प्रचार के लिए श्रीलंका गया था। सारा जीवन वहीं लगा दिया। कैसा तपस्वी था उसे याद रखना जरूरी है। यहाँ पे बतलाया जा रहा है कि गंगा किनारे महेंद्रू घाट है और महेंद्रू नाम रखा गया है तो महेंद्र जो है अशोक के पुत्र थे। और अशोक के बारे में अगर आप लोग जानते होंगे तो अशोक अपने अंतिम समय में कलिंग के साथ जब युद्ध हुआ था तो वो बौद्ध धर्म को अपना चुके थे, युद्ध करने के लिए बिल्कुल ही वो छोड़ दिए थे। तो उनके बच्चे जो है महेंद्र और उनकी बेटी जो संघमित्रा, तो वो लोग जो है उन लोग भी बौद्ध धर्म को अपना चुके थे और बौद्ध धर्म का प्रचार करने लगे थे। तो वे लोग श्रीलंका चले गए थे और सारा जीवन वहीं लगा दिए थे। कैसा तपस्वी था उसे याद रखना जरूरी है। तो इस तरह के लोग जो होते हैं कि जीवन को धर्म के प्रति लगा देते हैं तो वो लोग तपस्वी ही होते हैं। तो इसीलिए यहाँ बतलाया जा रहा है कि उन्हें हमें याद रखना चाहिए। महेंद्रू घाट से लेकर गांधी घाट, महेंद्रू मोहल्ले तक गंगा तट पर महाविद्यालय, पटना विश्वविद्यालय और बड़ा अस्पताल चिकित्सालय है। तो महेंद्रू घाट पे इस तरह की कई चीज़ें हैं। गांधी घाट है, महेंद्रू मोहल्ले और महाविद्यालय, पटना विश्वविद्यालय और बड़ा अस्पताल है। सारे प्रदेश के छात्र यहाँ ऊंची शिक्षा पाने आते हैं। पटना मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल में लोग चिकित्सा के लिए दौड़े आते हैं। पटना मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल, इसको शॉर्ट में पीएमसीएच बोला जाता है। तो ये पीएमसीएच के नाम से कई जगह ये बना हुआ है। यहाँ धनबाद में भी है इसका हॉस्पिटल बना हुआ है। यहाँ पे लोग इलाज भी करवाते हैं और वहाँ पे डॉक्टरी के लिए पढ़ाई होता है। सड़क की दूसरी तरफ मुरादपुर का सुंदर बाजार है। सब्जी बाग में श्री लक्ष्मी नारायण मंदिर बिरला मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है। तो यहाँ पे सब्जी बाग में एक मंदिर है जो बिरला मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है और दर्शनीय मंदिर है, मतलब देखने लायक मंदिर है। उधर पटना जंक्शन के पास पुराना महावीर मंदिर गगनचुंबी बन चुका है। वहाँ आप जैसे ही स्टेशन से बाहर निकलेंगे वहाँ पे आपको एक बहुत ही हनुमान जी का मंदिर मिलेगा, महावीर मंदिर। तो उस समय हम बहुत पहले गए हुए थे और वहाँ पे देखे थे तो उतना बड़ा मंदिर नहीं था, लेकिन यहाँ बतलाया जा रहा है गगनचुंबी, तो मैं बहुत पहले गया था, तो हो सकता है कि अब वो बहुत बड़ा बन गया होगा। गंगा पर पटना से हाजीपुर तक विश्व का लंबा पुल बना है, इसे महात्मा गांधी सेतु कहते हैं। बिल्कुल सही चीज़ है, ये पटना के ऊपर बनाया गया है, बहुत बड़ा पुल है ये और हम लोग कई बार उससे गुजरे हुए हैं। और इसका नाम दिया गया है महात्मा गांधी सेतु। सेतु मतलब पुल होता है, तो महात्मा गांधी पुल नाम इसका रखा गया है। पूर्व भाग में महानगर का पुराना पटना नगर सिटी पटना नगर है, इसे पटना नगर कह सकते हैं। व्यापार का बड़ा केंद्र है। यहीं चौक से आगे गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म हुआ था। गुरु गोविंद सिंह जो सिख के 10वें गुरु के रूप में जाने जाते हैं और इनका जन्म भी यहीं हुआ था। और ये जो है इसे पटना नगर कहा जाता है। यहाँ पे बहुत बड़ा व्यापार का केंद्र है, बिजनेस का केंद्र है।
तो जन्म स्थान पर श्री हरि मंदिर बना हुआ है। पिता श्री गुरु तेग बहादुर ने औरंगजेब के अत्याचार के खिलाफ हिंदुत्व की रक्षा के लिए बलिदान दिया था। उस समय मुगलों का शासन था और मुगल लोग चाहते थे कि ज़्यादातर लोग इस्लाम अपना ले, लेकिन ये जो सिख लोग थे उन्होंने कभी भी उन लोगों के सामने घुटने नहीं टेका और जितना भी संभव हो सका उन लोगों से लोहा लिया और कई लोग उसके लिए बलिदान अपना दे दिए। तो उसी तरह से उनके पिताजी जो थे तेग बहादुर, वो भी बलिदान दे दिए थे अपना। श्री गोविंद राय ने रक्षा के लिए संघर्ष का वीर मार्ग अपनाया। अपने शिष्यों को सिंह बनाकर कृपाण धारण करने का आदेश दिया। जब इस तरह की घटना घटी, जब मुगलों ने इन लोगों को बिल्कुल भी नहीं समझा, उसे जान से मारने लगे, तो गुरु गोबिंद सिंह बोले कि ऐसे नहीं हो सकता है, हम लोगों को लड़ने के लिए तैयार रहना पड़ेगा। इसलिए गुरु गोबिंद सिंह ने सभी को हथियार उठाने के लिए कहा और उन लोगों को ट्रेनिंग भी दिया गया ताकि वो लड़ सके। श्री गोविंद राय और उनके शिष्य सिंह कहलाने लगे। उन्होंने रक्त की अंतिम बूंद तक औरंगजेब से युद्ध किया। तो औरंगजेब जो थे वो हमेशा चाहते थे कि इन लोग को किसी तरह से इसके धर्म से हटा दिया जाए, लेकिन इन लोग भी शपथ ले चुके थे कि जब तक सांस है तब तक युद्ध करते रहेंगे। वे ब्रज भाषा हिंदी के प्रसिद्ध कवि थे। आज कुछ लोग बाहरी बहकावे में आकर अपने समाज, इतिहास तथा परंपरा से अलग होने की चेष्टा कर रहे हैं। बिल्कुल सही बात है। आज कई सारे धर्म हमारे देश में हैं और कई धर्म एक व्यापार की तरह है, लोगों को अपने धर्म में दूसरे धर्म से हटाकर अपने धर्म में शामिल करने की कोशिश कर रहे हैं, उसको अपने परंपरा से, अपने कल्चर से उसको हटा रहे हैं। यह बड़ा ही दुख का विषय है। पटना का दशहरा उत्सव भारत में लोकप्रिय बन चुका है। ये धर्म को बदलने की जो प्रक्रिया है ये बिल्कुल ही बहुत बड़ा दुख का विषय है। पटना का दशहरा उत्सव भारत में लोकप्रिय बन चुका है। सारा महानगर समारोह में सज जाता है। भारत के मशहूर संगीतज्ञ तथा गायकों के संगीत एवं गायन से सारा नगर झूमने लगता है। पूजा के साथ संगीत का ऐसा समारोह अद्भुत है। हमारा देश पर्वों के लिए विख्यात है। हमारे देश में कई सारे पर्व मनाए जाते हैं। इसके पीछे कारण यह है कि हमारे धर्म को बनाए रखता है और हमारे भाईचारा को, हमारे आपस के मेल जोल को बनाए रखता है। तो पटना में जब दशहरा का उत्सव मनाया जाता है तो इसे एक दुल्हन की तरह सजाया जाता है। पूरा शहर रोशनी से भरपूर हो जाता है और मशहूर संगीतज्ञ मतलब बड़े-बड़े गायक जो होते हैं वो यहाँ पे आते हैं अपने संगीत को, अपने गीत को गाने के लिए। इस तरह से शहर में जब गीत संगीत का समारोह चलता है तो ऐसा लगता है कि सारा शहर झूमने लगा है और हमारी खुशियाँ जो है चार गुना बढ़ जाती है। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। सबसे पहले इसमें वर्ड मीनिंग्स दिया हुआ है, जो कई सारे हिंदी मीनिंग्स है उसको आम भाषा में समझाया गया है। तो इसको आप लोग पढ़कर एक बार पढ़ लेंगे, एक दो बार पढ़ने से आप लोगों को पता चल जाएगा कि इसका मतलब क्या होता है। यहाँ मुहावरा दिया हुआ है जो कि बना हुआ है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर थ्री में लिंग निर्णय करें और वाक्य बनाएं, मतलब ये जो है जो शब्द दिया हुआ है इसको बतलाना है कि ये स्त्रीलिंग पुल्लिंग है। ऐसा सेंटेंस बनाना है जिससे ये पता चल जाए कि ये स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। और इसके अलावा क्वेश्चन नंबर फोर है और इसमें कई सारा क्वेश्चन दिया हुआ है। ये इस चैप्टर का मेन क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ।
ये है चैप्टर 11 का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर 3 में लिंग निर्णय करते हुए इसको वाक्य बनाना है, तो यहाँ पे स्त्रीलिंग पुल्लिंग इसको बतला दिया गया है और इसका वाक्य भी बनाया गया है। तो आप लोग इस वाक्य को देखकर बना सकते हैं, अन्यथा आप इसके लिए दूसरा भी वाक्य बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। गोलघर कहाँ है? तो गोलघर पटना में है। गोलघर से हम क्या देख सकते हैं? गोलघर से हम पटना महानगर देख सकते हैं। पटना किन नदियों के संगम पर बसा है? पटना गंगा और सोन नदियों के संगम पर बसा है। यह नगर कब बसा था तथा किसने बसाया था? यह नगर भगवान बुद्ध के समय में बसा था तथा इसे अजातशत्रु ने बसाया था। पटना का पुराना नाम क्या है? यहाँ के दो प्रसिद्ध व्यक्तियों के नाम बताएं। पटना का पुराना नाम पाटलिग्राम है। यहाँ के दो प्रसिद्ध व्यक्ति चाणक्य और चंद्रगुप्त हैं। चंद्रगुप्त ने किसे हराया था? चंद्रगुप्त ने यूनानियों को हराया था। अशोक के राज्य के चिन्ह कहाँ हैं? अशोक के राज्य के चिन्ह कुम्हरार में है। आज पटना कहाँ से कहाँ तक बस चुका है? आज पटना बांकीपुर से दानापुर तक बस चुका है। शहीद स्मारक से क्या समझते हैं? सात पुरुष जो पटना के सचिवालय पर झंडा फहराने जा रहे थे, तभी गोलियों के वार को सहते हुए शहीद हो गए। उन्हीं की याद में यह स्मारक बनवाया गया है। गांधी मैदान किस लिए प्रसिद्ध है? गांधी मैदान व्यायाम और खेल के साथ साथ जयप्रकाश नारायण ने भ्रष्टाचार के विरुद्ध जन जागरण का आह्वान किया था, इसलिए यह मैदान प्रसिद्ध है। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिल रहा है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।